हलो सूपर इंवेस्टर्स आज मार्केट में तेजी देखने को मिली बट फिर से अभी लग रहा है मार्केट फिर से कर्रेक्शन बोड में आ सकता है क्योंकि आज बैंक आफ स्वेडन ने इंट्रेसेट हाई किया है 100 basis points है मत तो 1% से इंट्रेसेट हाई किया है तो यह indication है कि अभी सभी banks aggressive हो रही है और UK market भी आज 0.60% डाउन था German market 1% डाउन अभी USA का S&P 500 1.30% डाउन Dow Jones 1.25% डाउन Nasdaq 0.80% डाउन है and small cap 2000 index USA का 1.50% डाउन है तो ओर आल देखा जाए तो फिर से थोड़ा सा भी गिरावट का महवल लग रहा है जहां तक FII और DIA ने आज इंडियन market में दोनों ने भी buying ही किया है net buying है FII ने 1196 क्रोड का net buying किया है आज और DII ने 132 क्रोड का net buying किया है और इसलिए दोनों नों भी आज net buying करने के कारण हमें आज मार्केट में तेजे देखने को में दिफ्टी में बड़ अब कल क्या होगा यह देखना पड़ेगा तो आज Brent crude oil का rate 90 डॉलर चल रहा है मतलब घड़ गया है तो यह positive बात है तो जो market में fear है दो बातों का है bank of England का भी interest rate का भी कितना बढ़ाएंगे वो भी declare होने वाला है कुछ दिनों में उसके अलावा US Fed की meeting चल रही है आज first day 21st को कल interest rate hike का जो declare होने वाला है 0.75 से होता है कि 1% से होता है उसके कारण लोग के मन में डर है और इसी के लिए market गिर रहा है anticipation में कि 1% अगर rate बढ़ाया तो market गिर सकता है तो इसलिए friends अभी आज निफ्टी 17,800 पे close हुआ है अभी next support है 17,600 और उसके बाद में का support है 17,400 कल market flat से negative biased ही रहेगा उपर जाने के chances सोड़े कम है तो थोड़ा फ्लाट ही रहेगा कल का market या थोड़ा सा correction भी हो सकता है so let's see what happens on 21st of September and friends अगर आपको jackpot share चाहिए होगा जो कि आपको 10-15 days में around 10% का profit दे तो उसके charges मुझे WhatsApp करके आप पूछ सकते हो 954585 0000 इस number पर और अगर आपका आपका portfolio review कराना होगा तो उसके लिए भी same number पर आप WhatsApp के मुझे charges पूछ सकते हो जिसमें मैं आपको बताता हूँ अच्छे shares कौन से है बुरे shares कौन से है कौन से रखना चीए कौन से बेशना चीए Thank you friends all the best for tomorrow's trading Thank you